हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है mobile pathshala के यूट्यूब चैनल पे। एकदम आराम से आप जहां पे भी हैं, जैसे भी हैं, जिस भी स्थिति में हैं, कंडीशन में हैं, वैसे आप बैठ जाइए, क्योंकि आगे के जो आधे घंटे की क्लास होने वाली है वो बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल होने वाली है। हर चीज को हम बिल्कुल ऐसे समझेंगे, क्योंकि आपने पहली क्लास जैसे देखी है ट्रिकी, वैसे ही ये सवाल भी होने वाले हैं। ये सारे के सारे जो सवाल होंगे, जो सारे के सारे क्वेश्चन हम कराएंगे, वो बिल्कुल ट्रिकी सवाल होने हैं। तो फटाफट से देरी नहीं करते, स्टार्ट करते हैं इस मोटिवेशन कोड के साथ। हमेशा जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है। मान लो तो जीत है, ठान लो, सॉरी, मान लो तो हार है, ठान लो तो जीत है। बात आई समझ में? अगर आपने ठान रखा है कि मुझे अब की बार सीएचएसएल क्वालिफाई करना है, तो आपकी बहुत ज्यादा परसेंटेज होंगे कि आप सीएचएसएल क्वालिफाई कर जाओ। और आपने अगर ये मान कर लिया है कि भाई हमसे नहीं होगा, हमारे बस की बात नहीं है, ये वही करेंगे जो पढ़ाई कर सकते हैं, हमारे बस की बात नहीं है, तब तो फिर डेफिनेटली वो फिर आपका एफर्ट अगर आपके लक्ष्य के प्रति नहीं होना है तो डेफिनेटली आपकी, आपका जो सिलेक्शन है वो तो होना ही नहीं है। पता ही समझ में? तो ये सारी चीजें हैं। और आज के सवाल से स्टार्ट करते हैं। कह रहा है कि 300 व्यक्ति किसी काम को 16 दिन में संपन्न कर सकते हैं, उसी काम को 15 दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमी चाहिए? ऐसा सवाल है ये। तो आप जरा ध्यान से देखिएगा। मैं अगर ये बोलूं आपसे कि आप 16 और 15 का रेशियो ले लो, तो 16 और 15 का रेशियो कोई बात नहीं भाई, 16-15 का रेशियो हुई है। ये दिनों का रेशियो है और व्यक्ति का रेशियो सीधे उल्टा ले लो। मैंने कहा कि जो 16 आदमी थे भाई, सॉरी 16 जो दिन ले रहे थे वो इतने व्यक्ति थे, तो 15 दिन लेने वाले कितने व्यक्ति होंगे? तो 15 को हम 300 के बराबर कर देंगे, तो 15 दूना 30, 16 दूना 15 दूना 30, 15 से काटोगे, समझ रहे हो? क्या रहा कि 15 दिनों में काम कंप्लीट करने वाले के लिए कितने, हाँ 15 दिन में उसी काम को 15 दिन में कंप्लीट करने के लिए कितने आदमी चाहिए? तो ज्यादा चाहिए, 16 दूना 32 होगा, 320 आदमी चाहिए। तो 320, ये ऑप्शन में प्रॉब्लम है 320, क्योंकि आप देख सकते हो कि अगर 15 दिन में कंप्लीट करने के लिए 300 लग रहे हैं, तो और कम दिनों में कंप्लीट करने के लिए और ज्यादा आदमी चाहिए। बताइए समझ में? नेक्स्ट आपसे कह रहा है कि ये इस वाले हिस्से को देखो, <coughs> आपने उस पिछले सवाल में किया क्या, आपने वर्क एंड टाइम का सवाल रेशियो से सॉल्व कर दिया। बताइए समझ में? अगला सवाल है, कह रहा है तीन सौ चौबीस रुपए छत्तीस पैसे को 5 6 7 के रेशियो में विभाजित करना है। तो भाई साहब देखो, हमें सबसे पहले तो यही देखना है कि ये जो 7 है ना, ये लास्ट वाले का मल्टीपल है, तो ऐसा कौन सा नंबर है जो सात से एग्जैक्ट डिवाइड है? या मैं ये भी बोल सकता हूं, ये वाला अगर जो सेकंड वाला जो नंबर आएगा वो छह का मल्टीपल होगा, तो मैं ये भी देख सकता हूं कि इनमें कौन छह का मल्टीपल है, कौन छह का मल्टीपल नहीं है। तो उसके लिए हम करेंगे क्या कि सबसे पहले तो ये देखो तीन का मल्टीपल कौन है, तो छह तीन नौ, ये तो भाई तीन का मल्टीपल आ रहा है, ये तीन का मल्टीपल नहीं है। अगर ये तीन का मल्टीपल नहीं है तो ये सवाल ही गलत है, आई I mean mean, ये ऑप्शन ही गलत है। ये वाला भाई ये भी देखो दो दस ही आ रहा है, आठ दो दस, तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। यहां भी वही चीज है तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। तो पहली बात तो ये कि सवाल ऑप्शनों के माध्यम से आपने उड़ा दिया, उड़ा दिया। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि एग्जैक्ट ऑप्शन तक पहुंचो तो आप एक काम करो, इन सभी को जोड़ लो, छह पांच ग्यारह और सात अट्ठारह, तो अट्ठारह यूनिट को बराबर कर लो तीन सौ चौबीस पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है। तो अट्ठारह इक्कम अट्ठारह हुआ, बचा कितना भाई चौदह, एक सौ चौवालीस, तो अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, ठीक है जी, पॉइंट जीरो अट्ठारह दूना छत्तीस, तो एक यूनिट की वैल्यू आपके पास इतनी आ गई। और अगर एक यूनिट की वैल्यू इतनी आती है तो आपसे जो जो पूछा जाए वो वो आप आराम से बता सकते हैं। आपसे पूछा जा रहा है भाई पांच यूनिट की वैल्यू बताओ सर जी, तो अट्ठारह एक सौ अस्सी दशमलव जीरो टू, तो पांच का गुणा कर लो, तो अट्ठारह पच्चीस नब्बे, तो नब्बे दशमलव दस। तो ऐसे भी सवाल के आंसर आ जाते हैं, तो फालतू में आप परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। अगले सवाल पे चलते हैं। कह रहा है कि तिरपन दशमलव नौ पांच को ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए को बी का तीन गुना मिले, सी को और बी का एक तिहाई मिले। तो आप ना पहले एक काम करो, ए अनुपात बी लिख लो, क्योंकि यही आपका लॉजिक है। कह रहा है कि ए को बी का तीन गुना, तो बी को अगर एक मिल रहा है तो ए को तीन गुना मिलेगा, जस्ट तीन गुना। या आप ये भी बोल सकते हो, आप ये भी बोल सकते हो, समझिए मेरी बात को जरा, कि अगर इनको भाई साहब को तीन मिला है तो इसको तीन गुना मिलेगा, तो ये इसको नौ मिलेगा, जस्ट ए ट्रिपल। अब ये बोला जा रहा है कि जो आगे जो सी है, आगे जो सी है वो बी का एक तिहाई, तो भाई साहब इसका एक तिहाई, तीन का एक तिहाई क्या होता है? तीन का एक तिहाई भाई एक होता है, यानी कि एबीसी का जो रेशियो आया वही आ गया। उम्मीद है आप इतनी बात समझ गए होंगे। तो भाई मेरे आपको पता है कि क्या किस प्रकार विभाजित करें, तो यही है नौ तीन एक, सवाल को और करने की जरूरत ही नहीं है, वही पूछ रहा था। नेक्स्ट कह रहा इक्यानवे रुपए तीस पैसे को ए बी सी के बीच में किस प्रकार विभाजित करेंगे कि ए को सी का ये मिले, तो भाई इसका मतलब क्या होता है तीन बटा दो, है ना। तो जिसका वो नीचे होता है, आप जानते हैं ना कि अगर ए और सी का अनुपात अगर हम लेंगे तो जिसका वो नीचे, तो किसका भाई सी, सी का, तो सी हो गया नीचे, इसका मतलब सी दो, ए होगा तीन। यहां देखो दो दूना चार और एक पांच बटा दो, तो यहां पे भी जिसका वो नीचे, तो इसका मतलब जिसका यानी कि सी दो है और बी कितना भाई, कह रहा है बी वाला हमारा पांच होगा, ये बी पांच। तो अगर मैं ये बोलूं कि एग्जैक्ट बताओ ए बी और सी का रेशियो क्या होगा, तो ए वाला तो तीन है, बी वा, सी वाले को फिक्स कर दिया दो है, तो बी कितना होगा पांच। जब किसी भी रेशियो में कोई चीज फिक्स करके आ जाए तो हम उसके साथ एडजेसेंट दोनों वैल्यू को ऐसे ही लिख लेते हैं, यानी कि तीन को भी ऐसे लिख लिया, बी को भी ऐसे लिख लिया। तो तीन पांच दो ये सवाल का उत्तर हो गया। अगले पे चलते हैं, नेक्स्ट सवाल कह रहा है कि 625 को ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए को बी के हिस्से का, बी के हिस्से का दो बटा नौ, इसका मतलब ए और बी का अगर हम रेशियो लेंगे तो जिसका भाई साहब वो नीचे, किसका, बी का, तो बी वाला नौ है तो ये होगा दो। आगे कह रहा है कि सी को ए के हिस्से का तीन बटा चार, ए के हिस्से का तीन बटा चार, तो एक काम करो ना, मेरी बात जरा समझो, मैं अगर चाहूं तो इसको अट्ठारह और चार भी लिख सकता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा भाई, अगर ये दोनों रेशियो में है तो इन दोनों में दो दो का गुणा कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब कह रहा है इसका तीन बटा चार, यानी कि अगर ए चार होगा भाई साहब तो सी कितना होगा, तीन होगा, तो ए चार है तो सी कितना है, तीन है। तो ऐसे ही ए बी सी का रेशियो आ गया चार अट्ठारह और तीन के, चार अट्ठारह और तीन के, चार अट्ठारह और तीन के। ये सवाल का उत्तर है। क्लियर है, डन है ना भाई, बिल्कुल डन है। अगला सवाल है, कह रहा है कि 99 को ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए को बी का पांच गुना, तो भाई ए बी सी, कह रहा है ए को बी का पांच गुना, यानी अगर ये वन है तो बी का पांच गुना कौन पाएगा, ए पाएगा, तथा सी को ए बी के प्राप्त कुल रकम का हाफ, तो ए बी द्वारा कुल रकम कितना पाया गया भाई, छह, छह का हाफ कौन पाएगा दोस्त, सी, यानी कि तीन, इतना ही तो आएगा। तो रेशियो कितना बना, पांच एक और तीन के, पांच एक और तीन के। अगला है, कह रहा है कि 355 को तीन हिस्से में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि पहले हिस्से का तीन गुना दूसरे हिस्से के पांच गुने तथा तीसरे के सात गुने के बराबर। कह रहा है कि तीन हिस्से को इस प्रकार विभाजित करें कि पहले देखो भाई फर्स्ट है, ये सेकंड है और ये थर्ड है। पहले का तीन गुना, तो भाई पहले का तीन गुना, ठीक, दूसरे का पांच गुना, तीसरे का सात गुना। कह रहा है ये सभी बराबर। तो आपसे कह रहा है कि बताओ पहले अनुपात, दूसरे अनुपात, तीसरे।
ये भाई साहब आएगा क्या, ये आएगा क्या? तो जरा मेरी बात ध्यान से समझ लीजिए। जब कभी ऐसे दिया हो two A three B four C, जब कभी भी सवाल ऐसे दिया हो तो इन न्यूमेरिक वैल्यूज को उठाते हैं और क्या लेते हैं भाई, एलसीएम। क्या लेते हैं, एलसीएम। तो दो, चार और तीन, दो, तीन और चार, इनका एलसीएम क्या आएगा भाई, बारह आएगा। अब हम हर एक न्यूमेरिक वैल्यू को बारह बनाने का प्रयास करेंगे। अगर इसको बारह बनाना होगा तो कितने का गुणा करेंगे दोस्त, छह का, इसको चार का, इसको तीन का। तो यही हो जाता है एबीसी का रेशियो, ये हो जाता है एबीसी का ratio, A is to B is to C. एक तो ये चीज है। दूसरी चीज क्या है मेरे दोस्त, दूसरी चीज ये है कि अगर ए बटा टू, बी बटा थ्री, सी बटा चार, अगर ऐसे करके सवाल दिया और आपसे पूछा जाए ए अनुपाते बी अनुपाते सी क्या होगा, तो जैसे ये चीजें दी गई है ना, आप ऐसे इनको रेशियो में लिख लो, दो, तीन और चार, दो, तीन और चार, ये आपका रेशियो है। बटे में चीजें होंगी तो वैसे ही रेशियो में उतार लेंगे, बात आई समझ में? तो ये आपका सवाल है। मैंने क्या बोला अभी कि अगर ऐसे सवाल हो तो इन न्यूमेरिक वैल्यूज का एलसीएम ले लो। तो एलसीएम बताओ फटाक से। तो एलसीएम मेरे दोस्त होगा क्या, सात पच्चीस पैंतीस, पैंतीस तिया होता है एक सौ पांच के। अब हम हर वैल्यू को एक सौ पांच बनाएंगे। तीन को अगर एक सौ पांच बनाएंगे तो इक्कीस का गुणा करना पड़ेगा। पांच को अगर एक सौ, एक सौ पांच बनाएंगे तो इक, आ, कितने का गुणा करना पड़ेगा, किस पंजे, नहीं भाई, ओए एक सेकेंड, तीन को अगर हम एक सौ पांच बनाएंगे तो हमें पैंतीस का गुणा करना पड़ेगा, पांच को इक्कीस का और सात को तो पंद्रह का। तो ये आपके सवाल का आंसर हो जाता है। ठीक है, उम्मीद है कि ऐसे सवाल और भी आए। ठीक है, अगला सवाल है, देखो कह रहा है कि चार बटालियन की तिहत्तर सौ टुकड़ी को मिलाकर एक निकाय तैयार किया जाता है ताकि पहली बटालियन का आधा, दूसरी बटालियन का एक तिहाई, तीसरी बटालियन का तीन चौथाई एवं चौथी बटालियन का चार बटे पांच सब सैनिकों की संख्या समान है। तो कह रहा है कि तो प्रत्येक बटालियन में कुल कितने सैनिक होंगे। तो पहली बात तो यह है कि अगर पहली वाली बटालियन को मैं ए नाम दे दूं, दूसरी वाली को मैं बी नाम दे दूं, तीसरी को सी, चौथी को डी नाम दे दूं, तो वही तरीका है जो मैंने आपको बताया है कि ए का कह रहा है बटा दो, दूसरी का कह रहा है दो बटा तीन, तीसरी का कह रहा है तीन बटा चार, चौथी का कह रहा है चार बटा पांच। तो आप जानते हैं कि ऐसा नहीं है, इनके आगे तो कुछ नहीं लेकिन इसके आगे कुछ ना कुछ है। तो अगर इसके आगे भाई साहब कुछ ना कुछ है, इसके आगे देखो यहाँ पे कुछ ना कुछ है, यहाँ भी कुछ ना कुछ है, यहाँ भी कुछ ना कुछ है, तो इन चीजों को हमें हटाना पड़ेगा। इन चीजों को हमें हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा आप बताइए।
तो भाई साहब इसको हटाने के लिए हमें करना ये पड़ेगा कि मैं एक काम करता हूं, मैं ना इन तीनों का एलसीएम, तीनों का एलसीएम हो रहा है बारह, तो मैं एक काम करता हूं ना कि मैं नीचे सभी की जगह बारह बारह का गुणा कर देता हूं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर हर जगह मैं बारह बारह का गुणा कर रहा हूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा मेरे दोस्त। तो ये तो हो गया बारह दूना चौबीस के, यानी यहां हो गया एक बटा चौबीस is equal to, ये दो से कट जाएगा, बचेगा छह, तो बी बटा अठारह, ये तीन चौका बारह तो सी बटा सोलह, ये तीन हो जाएगा तीन पच्चे पंद्रह। अब देखो क्या कुछ ऐसा हमारे पास दृश्य निकल के नहीं आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, और आ रहा है तो आप जानते हैं ए अनुपाते बी अनुपाते सी अनुपाते डी, इसकी जो वैल्यू हुई वो चौबीस, अठारह, सोलह और पंद्रह के होती है। आपको तिहत्तर सौ को बांटना होगा तो तिहत्तर सौ को आप इनको जोड़ना पड़ेगा। तो देखो छह पाँच ग्यारह और ग्यारह और मेरे दोस्त कितना हुआ, ग्यारह और ग्यारह दो तेरह, यानी कि तीन, है ना, ठीक है, दो तीन दो पांच और दो सात, तो टोटल तिहत्तर आ रहा है, तिहत्तर बराबर तिहत्तर सौ के। तो एक यूनिट की वैल्यू आएगी दोस्त सौ के, एक सौ के, तो हर में देखो इसमें आएगा चौबीस सौ, सुनो जरा, इस वाले में चौबीस सौ, इस वाले में कितना दोस्त अठारह सौ, इस वाले में कितना सोलह सौ, इस वाले में कितना पंद्रह सौ। बस सवाल का उत्तर है, है ना। अगले पे चलते हैं। नेक्स्ट कह रहा है किसी दिवालिया व्यक्ति ने इक्कीस हजार रुपए कर्ज लिए थे, अब उसकी संपत्ति चार कर्जदार ए बी सी डी के बीच विभाजित किया जाना है। इन कर्जदाताओं ने इस प्रकार कर्ज दिया था कि ए और बी के कर्ज का अनुपात ये है, तो भाई साहब ए और बी के कर्ज का जो अनुपात है वो दो अनुपात तीन है। बी और सी के कर्ज का अनुपात क्या है, बी और सी के कर्ज का अनुपात है भाई ये चार और पांच। सी और डी के कर्ज का अनुपात क्या है भाई छह और सात। आपको पता है कि अगर जो चीजें खाली हो बगल वाले से भर दो, तीन तीन पांच, यहां छह छह, यहां चार, बगल वाले से भर गया, सभी का भाई साहब मल्टीप्लाई कर लो। <clears throat> तो चार दूना आठ, छक्के अड़तालीस, यहां देखो बारह छक्के बहत्तर, यहां देखो पांच छक्का तीस तिया नब्बे, यहां देखो पांच सत्ते पैंतीस तिया एक सौ पांच। तो ये रहा इनके कर्जा बांटने का अनुपात, ये रहा इनके कर्जा बांटने का अनुपात। ठीक है, अगले पे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल देखो, कह रहा है बत्तीस रुपए में एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे वाले कितने सिक्के होंगे जबकि चार पांच और छह के अनुपात में होंगे। कह रहे ये चार पांच और छह के अनुपात में होंगे। कह रहा सिक्के का अनुपात बताना मुझे। अच्छा जी, देखो भाई ध्यान से, आप ये बात जानते हो कि एक रुपए के चार सिक्के होंगे, पचास पैसे के पांच सिक्के होंगे और पच्चीस पैसे के छह सिक्के होंगे। अगर मैं रुपए में इनको बनाना चाहूं तो सिंपल सी बात है, ये चार होगा, क्योंकि भाई एक रुपए के चार सिक्के तो चार एक्स, कुल मिला के चार एक्स होंगे, प्लस पचास पैसे के अगर पांच सिक्के होंगे तो एक रुपया सॉरी ढाई रुपए बनेगा, ढाई का मतलब पांच बटा दो। पच्चीस पैसे के अगर छह सिक्के होंगे तो पच्चीस पैसे के चार सिक्के मतलब हो गए एक रुपए, और दो सिक्के एक्स्ट्रा तो हो जाएंगे भाई डेढ़ रुपए, डेढ़ रुपए को हम बोलते हैं तीन बटा दो। सब पे एक्स लगाना पड़ेगा और ये सभी मिलके कितना बनाएंगे, बत्तीस रुपए के। सबको जोड़ लो तो आठ और आठ, आठ आठ सोलह बटा दो, आठ आठ सोलह एक्स बटा दो, ये हो जाएगा थर्टी टू के, तो कटा सोलह दूना बत्तीस हुआ, एक्स की वैल्यू आ गई फोर के। जैसे एक्स की वैल्यू फोर आ गई तो चार की वैल्यू एक्स की वैल्यू इसमें पुट करना शुरू करो। देखो चार चौके सोलह होगा, चार पंजे बीस होगा, चार छक्का चौबीस होगा। तो ये सवाल का उत्तर होगा बीस चौबीस छब्बीस, बीस है छह चौका चौबीस, बी सोलह बीस, सोलह बीस चौबीस आएगा। इसको आप चौबीस बारह मत बनाओ, इसको आप चौबीस बनाओ। अगर वहां तीन होता तब यहाँ पे बारह आता, तो चौबीस बनाओ। ठीक है, नेक्स्ट अगला सवाल कह रहा है कि इकतीस पंद्रह रुपए को एबीसी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि यदि इनके हिस्से से क्रम से इतने रुपए घटा दिए जाएं तो शेष रकम के अनुपात में होंगे। ठीक है, इसको इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि इनके हिस्से में पच्चीस अट्ठाईस बावन घटा दिए जाए तो शेष रकम इस अनुपात में। ठीक है, तो बात जरा ध्यान से सुनिए। आप ये बात जानते हैं कि एट एक्स और प्लस अगर पच्चीस रुपए में जोड़ दूं तो वो पुरानी रकम में पहुंच जाएगा। वो पंद्रह एक्स में अगर मैं ये अट्ठाईस रुपए जोड़ दूं तो ये भी पुरानी रकम में पहुंच जाएगा। ऐसी सेम चीज बीस एक्स में अगर मैं ये बावन जोड़ दूं तो ये भी पुरानी रकम में पहुंच जाएगा और कुल मिला के कितने बना लेंगे, इकतीस पंद्रह, इतने रुपए बना लेंगे। अब इन सभी को आपको जोड़ देना है, तो जोड़ेंगे आप बीस आठ अट्ठाईस होगा, अट्ठाईस और दस अड़तीस हुआ, अड़तीस पांच होता है तिरालीस। यहां से आप इन सभी को जोड़ोगे तो पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, पचास तीन तिरपन और एक सौ छः, that is equal to इकतीस पंद्रह के। तो तिरालीस x that is equal to इकतीस पंद्रह घटाओगे यहाँ एक आ जाएगा, सॉरी यहाँ नाइन आएगा, यहाँ बचा जीरो, जीरो का मतलब जीरो ही होगा, फिर यहाँ भी जीरो होगा, ठीक है, तीन सौ। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालो, कितनी बार जाएगा, तिरालीस, चार तिया बारह, चार छक्का चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, सात बार देखो जा रहा है, चार सत्ते, सात तिया इक्कीस, एक हुआ दो, और चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो, सात चौके अट्ठाईस, सात तिया इक्कीस, अट्ठाईस दो तीस होता है, तो ज्यादा हो जा रहा है, ठीक है। छह बार ही ले जाओ, छह तिया अट्ठारह के आठ हुआ, छह चौका चौबीस और एक पच्चीस, अंठावन हुआ, तीन सौ में से अट्ठावन जब जाएगा तो आएगा बयालीस के। अब ये कितनी बार ले जाऊं, तीन बार ले जाऊं, तीन सात नवा तिरसठ, तीन नवा सत्ताईस, ये तो कटता ही नहीं दिख रहा है, ठीक है। फोर्टी टू आया, फोर्टी थ्री, नाइन बार भी अगर मैं इसको ले जाऊंगा तो नौ तिया सत्ताईस और नौ चौका छत्तीस, डेफिनेटली कटेगा ही नहीं। इसको बाद में देखेंगे, ये कट नहीं रहा तो हो सकता है डेटा में कुछ डिफरेंस हो। अगला कह रहा है कि दो संख्याएं हैं, तीन अनुपात चार के अनुपात में है, उनमें कितना जोड़ा जाए कि अनुपात क्या हो जाए, चार और पांच हो जाए। कितना जोड़ा जाए कि अनुपात क्या हो जाए, चार और पांच हो जाए। दो संख्याएं इस अनुपात में। तो देखो ध्यान से, कह रहा है कि तीन एक्स अपॉन फोर एक्स, कह रहा है इसमें कितना जोड़ा जाए कि अनुपात हो जाए चार और पांच के अनुपात। तो एक बात समझ लो कि जब कभी भी ऐसे सवाल आए तो याद रखना कि ऐसे सवालों का एक और ऑप्शन बनेगा, क्या, C N T can not be determine.
मतलब अगर हमारे पास सिर्फ दो रेशियो दिए हुए हैं, सिर्फ दो रेशियो, और आपसे कोई नंबर पूछा जा रहा है, तो ऐसे सवालों का उत्तर निकाल पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, नामुमकिन है। ठीक है, तो ये कुछ सवाल हैं जो रेशियो प्रोपोर्शन के थे, वो हमने बिल्कुल ट्रिकी सॉल्यूशन के माध्यम से सॉल्व किया। आज इतने रखे हैं, मिलते हैं आपसे अगले क्लास में किसी और एक नए टॉपिक, एक नए चैप्टर के साथ। आज के लिए इतना ही। Thank you very much, bye bye, take care.